नीदरलैंड का बीच जो मैच नंबर पैंतालीसवां खेला जाएगा उनके बारे में। ये खेला जाएगा दो बजे पीएम जो इंडियन समय अनुसार, और इसे हम लोग देहाती भाषा में दोपहर बोलते हैं। यानी दोपहर के समय खेले जाने वाले मैच में कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा, हेड टू हेड रिकॉर्ड कितने हैं, हेड टू हेड मैच कितने खेले हैं, हेड टू हेड मैच कौन टीम जीतेगा, अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगा तो कितने एवरेज बन सकता है, अगर नीदरलैंड पहले बैटिंग करेगा कितने एवरेज बन सकता है, इस ग्राउंड पर हाई स्कोर कितना बना है, लो स्कोर कितना बना है, कितने बार लो स्कोर बना है, डर्म कार्ड के रिक्सी प्लेयर में कौन होगा, जिसे आज सिलेक्शन परसेंट हाई है उसे अपने टीम में रखना चाहिए या नहीं। पूरे चार डर्म कार्ड प्लेयर के बारे में बताऊंगा, जो कि चार डर्म कार्ड प्लेयर अच्छे खासे पॉइंट देने वाले हैं, जिन्हें आप लोग इग्नोर करेंगे उन्हीं डर्म कार्ड प्लेयर के रूप में शामिल होगा और अपने टीम में उसे ज़रूर पिक कीजिएगा। हर कोई बैट्समैन का फेवर में बनाएगा, इंडिया का फेवर में टीम। आपको नीदरलैंड का भी पांच प्लेयर या चार प्लेयर ज़रूर अपनी टीम में शामिल करना। वो चार प्लेयर कौन होगा जो ड्रम कार्ड और रिक्सी प्लेयर होगा, क्योंकि इंडिया काफ़ी स्ट्रॉन्ग है इस टीम का अगेंस्ट। उससे पहले बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन में। विकेट कीपर सेक्शन में के राहुल, के राहुल का उतरने का चांस नीचे है, लेकिन नीदरलैंड के अगेंस्ट खास प्रदर्शन नहीं किया है। एस आउट ठीक ठाक प्रदर्शन कर लेता है, इसी के कारण सिलेक्शन परसेंट आया है। और नीदरलैंड का एक ऐसा लौता बैट्समैन है जो नीचे उतरने के बाद जो भी अपनी टीम को आगे बढ़ाने के काबिलियत रखता है। इसलिए इन विकेट कीपर में जो दोनों विकेट कीपर में से एक को ट्राई कर लेना, के राहुल को ड्रॉप कर देना, क्योंकि जब इंडिया पहले बैटिंग करेगा 300 प्लस बन सकता है, जब नीदरलैंड पहले बैटिंग करेगा 250 प्लस पर दम तोड़ देगा। इसलिए इंडिया का बॉलर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और स्ट्रॉन्ग के रहने के बावजूद भी दो मैच आपस में हेड टू हेड मुकाबले खेले हैं। हेड टू हेड मुकाबले में दोनों का दोनों इंडिया जीत चुका है। यानी नीदरलैंड एक कमज़ोर टीम है और नीदरलैंड कमज़ोर टीम रहने के बावजूद भी उनका बॉलर के अंदर काबिलियत है और उस बॉलर को अपनी टीम में रखना चाहिए और उसे लोग इग्नोर करके जाएगा, लेकिन आपको रखना होगा, तब जाकर आपका टीम अच्छे खासे बन सकता है। आप अपने टीम का रैंक एक तो नहीं, अपने टीम को अच्छे खासे क्रिएट कर कर बनाइएगा तो आपको रैंक एक आने का संभावना बढ़ा रहता है। आप भी जानते हैं जो टीम पहले बैटिंग करता है या स्ट्रॉन्ग या कमज़ोर टीम का अगेंस्ट मुझे टीम बनाने में कोई कठिनाई नहीं होता है। उससे पहले मैं पिच रिपोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं। पिच रिपोर्ट जो है, यहाँ पर बैटिंग पिच है, यहाँ पर गुड फॉर पेसर है, यहाँ पर एवरेज स्कोर 216 है। वेन्यू है मेरन स्टेडियम बेंगलोर में, जो बेंगलोर का मैच खेला जाने वाले हैं। बेंगलोर में अभी तक कुल मिलाकर सत्ताईस मुकाबले खेले हैं। सत्ताईस मुकाबले में दस बार तीन सौ प्लस बना है, नौ बार ढाई से तीन सौ के अंदर बना है और पैंसठ चार बार दो सौ पैंसठ प्लस बना है। इस तरह से अंदाज़ा है कि बैटिंग फ्रेंडली पिच है। यहाँ पर एवरेज स्कोर पर नहीं चाहिए। और कौन सा बॉलर है जो इस टीम का अगेंस्ट विकेट निकाल कर जा रहा है, दोनों टीम के अगेंस्ट बताने वाला हूँ, क्योंकि बैटिंग पिच है तो आपको बैटिंग का फेवर में टीम बनाना पड़ेगा। अब चलिए यहाँ पर विकेट कीपर सेक्शन से बात कर लेते हैं। के राहुल एस वेड, इन दोनों में से एक को ट्राई जरूर कीजिएगा एस वेड को। क्यों? क्योंकि के राहुल का भी सिलेक्शन परसेंट सेम हो, एस वेड का सिलेक्शन परसेंट कम है। और यहाँ पर ये कमज़ोर टीम का बैट्समैन है, जब विकेट गिरता है तो इनका चांस मिल जाता है, इसलिए के राहुल को कभी चांस मिलेगा और कभी नहीं, इसलिए विकेट कीपर सेक्शन से एस वर्ड को ट्राई कीजिएगा। अब बैट्समैन सेक्शन में बात कर लेते हैं। बैट्समैन सेक्शन में रोहित शर्मा को जरूर ट्राई कीजिएगा। इस टीम का अगेंस्ट एक सौ एक सौ एक परसेंट है स्ट्राइक रेट। चार इनिंग में 400 प्लस रन मारा है, 426 रन मारा है चार इनिंग में, 100 का एवरेज है। रोहित शर्मा इस टीम का अगेंस्ट अच्छा प्रदर्शन करता है, साथ ही साथ कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए मेन पिक रहेगा। हर कोई यहाँ पर विराट कोहली का कैप्टन देगा, लेकिन आप रोहित शर्मा और विराट कोहली के कैप्टन के रूप में ट्राई कर सकते हैं। अपने टीम में विराट कोहली को जरूर रखिएगा, लेकिन रिसेंट के फॉर्म वेन्यू पर इसे अच्छा प्रदर्शन नहीं है, लेकिन रिसेंट के फॉर्म ठीक ठाक है। विराट कोहली को ईशान स्वभाव का बल्लेबाज है, इसलिए विराट कोहली को अपनी टीम में रखना है। यहाँ पर शुभमन गिल इस टीम का अगेंस्ट खेला नहीं, लेकिन काबिलियत कूट कूट कर भरा है, इसलिए ये तीन बैट्समैन को अपनी टीम में रखना होगा। यहाँ पर डर्म कार्ड के रिक्सी प्लेयर के रूप में एशवर्ड को अपनी टीम में रखिएगा, क्योंकि सिलेक्शन परसेंट लो है, अच्छे खासे बैट्समैन है। और यहाँ पर एस सेलर को ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि रिकॉर्ड ठीक ठाक है, के राहुल से पहले बैटिंग करने आएगा। यहाँ पर चार पांच बैट्समैन हो गया है। अब ऑलराउंडर सेक्शन में इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर जो रहेगा रविंद्र जडेजा ठीक ठाक प्रदर्शन कर लेता है। इस टीम का अगेंस्ट हमेशा विकेट निकाल के जा रहा है। रिसेंट के फॉर्म भी ज़बरदस्त है, ग्राउंड का रिकॉर्ड भी ज़बरदस्त है। रविंद्र जडेजा एक लौता बॉलर है, इंडिया को जब टीम गिर जाता है तो ये अपने बॉलर के प्रदर्शन दिखाकर उसे जिताने का काम करता है। बीडीएस को अपने टीम में ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर देखिए सिलेक्शन परसेंटेज चामिया का कम हो गया, लेकिन इसे पार्ट टाइम बॉलिंग करने का कभी मौका मिलता है, कभी नहीं मिलता है, इसलिए इसे अपनी टीम से अभी इग्नोर कर रहा हूँ। यहाँ पर मोहम्मद शमी को जरूर रखिएगा, तीन इनिंग खेला है इस टीम का अगेंस्ट, सात विकेट निकाल के गया है, ठीक ठाक प्रदर्शन कर लेता है। रिसेंट के फॉर्म भी ज़बरदस्त है, तीन विकेट, चार विकेट, पाँच विकेट लेकर जा रहा है। जसप्रीत बुमराह ठीक ठाक प्रदर्शन करेगा, इस ग्राउंड पर जसप्रीत बुमराह का विकेट मिलने का चांस है। यहाँ पर अब आ जाता है मोहम्मद एट डट गो हेड टू हेड रिकॉर्ड ठीक ठाक है। ये तीन बॉलर मैं अपनी टीम में रखा हूँ और यहाँ पर आप चाहे तो सात चार का कॉम्बिनेशन बना दिए हैं। आप सात चार का कॉम्बिनेशन नहीं बनाएंगे तो आप आठ तीन का कॉम्बिनेशन बनाना चाहते हैं तो उस टीम में बॉलर सेक्शन में एक और कुलदीप यादव को ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं कुलदीप यादव को नहीं ट्राई किया हूँ। यहाँ पर देखिए दोनों टीम के मैं बराबर लेकर चल रहा हूँ, चार सात का कॉम्बिनेशन बनाया हूँ। नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद देखिए अब मेरा टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन रहने वाला है। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दिया हूँ, हर कोई विराट कोहली का कैप्टन देगा, लेकिन रोहित शर्मा का सिलेक्शन परसेंट कैप्टन के रूप में ज़्यादा है, कोई बुराई नहीं है। रोहित शर्मा का इस टीम के अगेंस्ट चलने का संभावना हंड्रेड परसेंट है। अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगा, कैप्टन और वाइस कैप्टन रोहित शर्मा को ट्राई कर सकते हैं। अगर आप थोड़ा रिस्क लेना चाहते हैं तो रविंद्र जडेजा को वाइस कैप्टन और कैप्टन यहाँ पर शुभमन गिल, उससे और ज़्यादा रिस्क लेना चाहते हैं तो मोहम्मद शमी को कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। हालांकि आज जो है यहाँ पर बैटिंग पिच है, बैटिंग पिच रहने के बावजूद आप तो अगर बैट्समैन को नहीं दीजिएगा कैप्टन और वाइस कैप्टन तो आपको अच्छे खासे प्रॉफिट नहीं होने वाला है। अगर ऐसा बात नहीं है कि नीदरलैंड साफ कमज़ोर है, भले दो match head to head India जीत लिया है, लेकिन यहाँ पर भी इन टीम का अगेंस्ट भी बैट्समैन काफ़ी है, बॉलर काफ़ी अच्छे हैं, स्ट्रॉन्ग बॉलर है। इंडिया का भी भारी पल्ला पड़ सकता है इंडिया पर। सोच समझ कर एक टीम इंडिया का फेवर बनाइएगा, एक टीम नीदरलैंड का फेवर बनाइएगा। नीदरलैंड का टीम फेवर में टीम बनाइएगा तो आपका डूबने का चांस ज़्यादा रहेगा और उगने का चांस कम रहेगा। अगर इंडिया का फेवर में बनाइएगा तो आपको एंट्री फीस डूबने का चांस नहीं रहेगा, आप अच्छे खासे टीम क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इम्पोर्टेंट कैप्टन और वाइस कैप्टन देखिए विराट कोहली।
रोहित शर्मा। यहाँ पर वाइस कैप्टन विराट कोहली को कैप्टन के रूप में रोहित शर्मा को ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि दोनों का रिकॉर्ड सेम टू सेम है। या श्रेयस अय्यर को रिक्सी कैप्टन होगा, नीचे उतरता है, अच्छे स्कोर कर देता है। यहाँ पर शुभमन गिल को कैप्टन ट्राई कीजिएगा, लेकिन एक बात जान लीजिए, शुभमन गिल इस टीम का अगेंस्ट नहीं खेला है और इस ग्राउंड पर भी नहीं खेला है, इसलिए थोड़ा रिक्सी बन सकता है। हालांकि बैट्समैन की दृष्टि से शुभमन गिल को कैप्टनसी ट्राई कर सकते हैं और वाइस कैप्टन रविंद्र जडेजा को ट्राई कर सकते हैं, रिक्सी रहेगा, अच्छे खासा प्रदर्शन करेगा। यहाँ पर बैटिंग और बॉलिंग इनका दोनों ज़बरदस्त है। जब ये बैटिंग करने उतरता है, इनकी बल्ले से ज़्यादातर छक्का लगने का संभावना है। उससे पहले मैं बता देता हूँ, इस ग्राउंड पर कुल मिलाकर सत्ताईस मुकाबले में से दो सौ अठारह विकेट पेसर गिरा है, एक सौ बारह विकेट जो है स्पिनर लिया है, इसलिए रविंद्र जडेजा को विकेट मिलने का चांस 99% है। अगर उससे और रिक्सी कैप्टन देना चाहते हैं तो यहाँ पर मोहम्मद शमी को कैप्टन दे सकते हैं और रिक्सी कैप्टन वाइस कैप्टन यहाँ पर रविंद्र जडेजा को दे सकते हैं, क्योंकि ये दोनों और उससे रिक्सी कैप्टन देना चाहते हैं। ये भी आठ मैच में बारह विकेट निकाल के गया है और बैटिंग से भी अच्छा खासा है। इस तरह से आप दे सकते हैं। लेकिन कमज़ोर और स्ट्रोंग के बात है तो कैप्टन और वाइस कैप्टन रोहित शर्मा को कैप्टन ट्राई कीजिएगा जब इंडिया पहले बैटिंग करेगा, और वाइस कैप्टन यहाँ पर मोहम्मद शमी को ट्राई कर सकते हैं, ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद लगा सकते हैं। सेफ टीम करता हूँ, सेफ टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहेगा। देखिए मेरा टीम का परव्यू अभी के लिए इस तरह से रहेगा। मेरा टीम का परव्यू इस तरह से अभी रहेगा फिलहाल के लिए। और टॉस होने के बाद देखिए आप चाहे तो सेफ कैप्टन रहिएगा तो विराट कोहली का कैप्टन जरूर ट्राई कीजिएगा, लेकिन मैं यहाँ पर मोहम्मद कैप्टन रोहित शर्मा को ट्राई किए हैं और वाइस कैप्टन के रूप में मोहम्मद शमी को करे हैं। आपके लिए रविंद्र जडेजा कैप्टन और शुभमन गिल वाइस कैप्टन के रूप में अच्छे खासे पिक रहने वाला है। आज का वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।